घर के लिए lime plaster करवाए या फिर gypsum plaster करवाए? दोस्तों, आपके दिमाग में अगर ये सवाल आ रहा है तो आप सही वीडियो पे आए हैं। इस वीडियो में हम जानेंगे कि कौन सा प्लास्टर आपके घर के लिए बेहतर है और कौन सा सबसे ज़्यादा टिकाऊ, किसमें आपके पैसे बचेंगे और आपको किन बातों का ध्यान रखना है, ये सभी पॉइंट जो है हम इस वीडियो में देखेंगे।
तो दोस्तों, सबसे पहले और भी प्लास्टर्स है, जैसे कि पीओपी प्लास्टर हुआ, उसके बाद में सनला प्लास्टर हुआ, और उसके बारे में हम कभी और देखेंगे। चूना और जिप्सम, ये दोनों प्लास्टर जो है वो ज़्यादा करके यूज़ होते हैं कंस्ट्रक्शन में।
तो, तो दोस्तों, सबसे पहले हम जानते हैं क्या होता है lime plaster. Basically lime plaster जिसे हम chuna plaster कहते हैं, यानी कि अंदरूनी जो प्लास्टर होता है वो सीमेंट प्लास्टर होता है और उसके ऊपर जो लेयर दिया जाता है वो चूने का लेयर दिया जाता है, उसे हम chuna plaster कहते हैं। और gypsum plaster जिसमें कि जिप्सम का इस्तेमाल किया जाता है उसे हम gypsum plaster कहते हैं। जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं, इसमें भी अंदर की तरफ तार प्लास्टर किया होता है और उसके ऊपर जो है वो जिप्सम के जो लेवल डॉट है उसे लेने के बाद जिसे अप्लाई किया जाता है उसे हम gypsum plaster कहते हैं। तो दोनों में से कौन सा बेहतर है हम जानेंगे आगे। तो दोस्तों, अगर आप लोग चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। तो वीडियो अगर अच्छी लगती है तो इसे लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलिए। तो दोस्तों, जैसा कि मैंने आपसे कहा कि दोनों ही जो प्लास्टर है वो इंटरनल प्लास्टर है। अब जो फिनिशिंग होती है वो gypsum plaster की बहुत ज़्यादा अच्छी दिखती है compare to lime plaster. Lime plaster में जो छोटे छोटे अंडुलेशंस होते हैं, अंडुलेशंस यानी कि जैसी छोटी छोटी लहरें होती है वो दिखाई देती है। उसके बाद में lime plaster का दूसरा एक डिसएडवांटेज ये है कि प्लास्टर करने के बाद कुछ एक डेढ़ महीने बाद उसमें छोटे छोटे स्मॉल हेयर क्रैक दिखने लगते हैं। gypsum plaster में कंपेयर टू इतने नहीं दिखते। अगला पॉइंट जो है दोस्तों, जो कोई भी अपीयरेंस होता है वो gypsum plaster का दिखने में बहुत ज़्यादा शार्प दिखता है, बहुत ज़्यादा क्लीन दिखता है। अगर आप पेंटिंग भी करते हैं तो आपको पुट्टी वगैरह लगाने की ज़रूरत नहीं, आप डायरेक्टली भी पेंट कर सकते हैं, क्योंकि इसकी फिनिशिंग बहुत अच्छी दिखती है। इसमें जो धार होती है, कच होती है, यानी कि जो कॉर्नर्स होते हैं, जो कि एजेस होते हैं, वो दिखने में बहुत अच्छे दिखते हैं। इसीलिए एक प्रकार का क्लीन लुक आ जाता है और एक रिचनेस दिखाई देता है आपके प्लास्टर में। जब भी आप फिनिशिंग देखते हैं, खास करके आपने देखा होगा कि प्लास्टर में जो gypsum plaster है वो खास करके ज़्यादा करके फ्लैट्स में इस्तेमाल किया जाता है और फ्लैट में जैसा कि आप देखते हैं उसमें फिनिशिंग बहुत अच्छी दिखती है। हालांकि ये पॉइंट जो है वो lime plaster की तरफ इतना नहीं जाता है। इसके लिए आपको बहुत ज़्यादा स्किल्ड लेबर की आवश्यकता होती है। जो कोई भी आपका प्लास्टर कर रहे हैं lime plaster, उनको अगर उनसे अगर आप फिनिशिंग चाहते हैं तो बहुत ज़्यादा स्किल्ड लेबर की आपको ज़रूरत पड़ती है। ऐसे वक्त में उसमें ऊपर थोड़ा बहुत अगर आपका ब्रिक वर्क ख़राब है, डेफिनेटली आपके जो प्लास्टर में है अंडुलेशंस आते ही आते हैं। उसके बाद में जो कॉर्नर्स होते हैं, एजेस होते हैं, इसमें करने में आपको बहुत ज़्यादा डिफिकल्टी हो जाती है। जितना शार्प आपको जिप्सम में दिखेगा उतना शार्प आपको जो है lime plaster में नहीं दिखाई देगा। दोस्तों, अगला पॉइंट जो हम कंसिडर करेंगे वो है कॉस्ट। अब कॉस्ट में एक चीज़ आपको ध्यान में रखनी है कि कॉस्ट डायरेक्टली अगर आप जिप्सम लगाते हैं तो आपको कम आती है, पर मैं आपको ये सलाह नहीं दूंगा। आप तो जिप्सम का जो कॉस्ट है वो कम आता है अगर आप लोग डायरेक्टली अप्लाई करते हैं ब्रिक वर्क के ऊपर। हालांकि आपको ऐसा नहीं करना है, अगले पॉइंट में हम उस चीज़ को कवर करेंगे। और दूसरा पॉइंट जो आता है, अगर lime plaster अगर आप कंपेयर करेंगे तो lime plaster जो होता है वो थोड़ा ज़्यादा कॉस्ट आता है, क्योंकि सैंड के जो रेट है वो ज़्यादा होने की वजह से जो है वो जो lime plaster है वो उसका खर्च थोड़ा ज़्यादा आता है। gypsum plaster ज़्यादा फायर प्रूफ होता है दोस्तों कंपेयर टू lime plaster. चलिए दोस्तों अब हम आते हैं हमारे एक पॉइंट की तरफ। अब ये तो हो गई सब जिप्सम की तरफ के पॉइंट। अब आप कहेंगे कि घर के लिए gypsum plaster, पर आपको ये इन पॉइंट को भी कंसिडर करना पड़ेगा कि जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जो कि जाते हैं lime plaster की तरफ। जैसा कि दोस्तों सबसे मेन जो डिसएडवांटेज है gypsum plaster का वो ये है कि जब भी आप lime plaster करते हैं तो lime plaster में जो है आपको बार बार मेंटेनेंस नहीं करना पड़ता, पर gypsum plaster जो होता है हाईली मेंटेनेंस होता है। अगर आप कभी भी सामान शिफ्ट करते हैं या फिर अगर इधर उधर आपका थोड़ा बहुत धक्का भी लग गया तो जो gypsum plaster है उसमें स्क्रैच जल्दी विजिबल हो जाते हैं, उसमें जो है वो दो चार एम एम तक डायरेक्टली जो है वो स्क्रैच दिख सकता है। तो ऐसा जो है वो lime plaster में नहीं होता। lime plaster में ईजी जो जो स्क्रैचेस है वो विजिबल नहीं होते, और होते भी है तो वो इतने कंपेरेटिव ज़्यादा नहीं दिखेंगे जो जितना कि आपको gypsum plaster में दिख सकते। जैसे कि आप जब फर्नीचर मूव करते हो यहाँ से वहाँ पर, तो ऐसे वक्त में जो है आप, आपके जो स्क्रैचेस है वो ज़्यादा विजिबल हो जाते हैं। तो ये एक पॉइंट आ जाता है lime plaster की तरफ। उसके बाद में दोस्तों जो सबसे मेन एडवांटेज lime plaster की ये है कि इसको पानी के संपर्क में आने से कोई फर्क नहीं पड़ता। हालांकि जब भी gypsum plaster जो है वो पानी के संपर्क में आता है तो वो पूरी तरह से पानी को सोख लेता है और वो दीवार से भी उसका बॉन्ड कम होने लगता है,
उसकी स्ट्रेंथ लूज करने लगता है। मिट्टी के घोल के तरह वो चिपचिपा हो जाता है और अपनी स्ट्रेंथ लूज करने की वजह से वो वहां से गिरने भी लगता है, वॉल से गिरने लगता है, उसके ऊपर से पेंट भी गिरने लगता है, पेंट की पपड़ियाँ पकड़ने लगती है, ऐसी बहुत से प्रॉब्लम हो जाती है। इसीलिए जिप्सम जहाँ पर पानी का संपर्क नहीं आता ऐसी जगह पे आप इस्तेमाल कर सकते हैं। और वहीं पर अगर हम बात करेंगे chuna plaster की, तो इसके ऊपर आप बाल्टी से भी पानी डाल के इसे धो देंगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं। हाँ, पर आपका कलर जा सकता है, ये बात अलग है। तो पानी का जो संपर्क में आने की वजह से lime plaster को कोई फर्क नहीं पड़ता। पर आपको ये चीज़ ध्यान में रख, जब भी आप lime plaster करने वाले हो तो आपको वॉल को अच्छे से तराई कर लेनी है। और तो और जब आपका प्लास्टर खत्म हो जाता है तो ऐसे वक्त में आपको हल्के हाथ से उसके ऊपर पानी देकर उसे प्रॉपरली क्यूरिंग कर लेना है दोस्तों। और जब भी फिनिशिंग के तौर पे आपको मिस्त्री को खास तौर पे ध्यान देके बताना है कि आपको एजेस, कॉर्नर्स और अंडुलेशन, यानी कि जैसे आप लहरें देखते हैं प्लास्टर के ऊपर, तो ऐसे लहरों को आपको अवॉइड करना है।
तो ये दूसरा एडवांटेज lime plaster की तरफ आ जाता है दोस्तों। तो अगर आप लोग चाहते हैं, अगर आप लोग lime plaster की फिनिशिंग चाहते हैं तो आप कलर से पहले उसे पुट्टी कर लीजिए। पुट्टी करने के बाद आपको जो है फिनिशिंग अच्छी मिल सकती है lime plaster में भी। तो दोस्तों जहां पर भी पानी का संपर्क आता है ऐसे जगह पे आप gypsum plaster बिल्कुल भी मत कीजिए। और दूसरी चीज़ आपको ये चीज़ ध्यान में रखनी है, अगर डायरेक्टली जो आपका बिल्डर या फिर आपका कॉन्ट्रैक्टर जो है उसे कहिए कि डायरेक्टली उन्हें ब्रिक वर्क के ऊपर gypsum plaster अप्लाई नहीं करना है, उससे पहले आपको जो है तार प्लास्टर पहले कर लेना है और उसके बाद ही gypsum plaster करना है। देखिए दोस्तों एक्सटर्नल प्लास्टर, उसके बाद में ब्रिक वर्क और उसके बाद में अंदर के तरफ जो है वो तार प्लास्टर, इनकी वजह से वो डायरेक्टली जो बाहर का पानी होता है उससे संपर्क में जो है आपका gypsum plaster नहीं आएगा, तो इसकी वजह से आपका gypsum plaster प्रोटेक्शन में रहेगा। अब दोस्तों देखिए बिल्डर जो होते हैं वो डायरेक्टली gypsum plaster का इस्तेमाल करते हैं, इसमें आपके तरफ चॉइस नहीं होता कि आप lime plaster करें या फिर किसी और प्रकार का प्लास्टर करें। पर अगर आप घर बनवा रहे हैं तो मैं आपसे एक सलाह दूंगा, अगर आपके यहाँ पर हाईली मेंटेनेंस आप रख सकते, अगर आपको सिर्फ फिनिशिंग चाहिए और आप मेंटेनेंस रख सकते तो डेफिनेटली आप जो है वो gypsum plaster की तरफ जा सकते हैं। पर अगर आप बार बार मेंटेनेंस नहीं रख सकते हैं और आपको थोड़ा लॉन्ग लाइफ और ड्यूरेबल मटेरियल चाहिए तो ऐसे वक्त में जो है आप chuna plaster की तरफ यानी कि lime plaster की तरफ जा सकते हैं। और दोस्तों जैसा कि मैंने आपसे कहा कि आपको जो ध्यान में रखने वाली चीज़ ये है कि आपको अगर gypsum plaster करने वाले हो तो आपको तार प्लास्टर की जरूरत पड़ती है। हालांकि जो lime plaster होता है उसमें भी आपको हाईली स्किल्ड लेबर की जरूरत पड़ती है। अगर आप lime plaster कर रहे हैं तो आपको एक चीज़ ध्यान में रखनी है कि आपको जो है प्लास्टर करने से पहले अच्छी खासी तराई कर लेनी है।
जहाँ तक बात आती है lime plaster की, तो lime plaster जैसे कि chuna plaster होता है वो बहुत सालों साल से इस्तेमाल किया जाता है और इसका रिजल्ट भी बहुत ज़्यादा अच्छा है। तो डेफिनेटली अगर आप घर बनवा रहे हैं तो मैं आपसे एक सजेस्ट करूंगा, हो सके अगर आपके पास फिनिशिंग अच्छी आ सकती है तो आप डेफिनेटली chuna plaster की तरफ जा सकते हैं दोस्तों। अब चूना कितना मजबूत होता है ये मैं आपको बताने की ज़रूरत नहीं, बहुत से पुराने किले जो है वो चूने में बने हुए हैं। हाँ, यहाँ पर बहुत से पॉइंट जो है वो gypsum plaster की तरफ जाएंगे, जैसे कि ये ज़्यादा फायर प्रूफ होता है compare to lime plaster, but definitely जो मेंटेनेंस रखने में, उसके बाद में जो ड्यूरेबिलिटी के हिसाब से मेरे ख्याल से तो भी chuna plaster सबसे ज़्यादा बेहतर है। आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए कि आप अपने घर के लिए कौन सा प्लास्टर करना पसंद करेंगे।
तो दोस्तों ये कुछ बातें थी आपके घर के रिलेटेड जुड़ी हुई। gypsum plaster की तरफ बहुत ज़्यादा एडवांटेज है, पर lime plaster की तरफ जो एडवांटेज है वो कंपेरेटिव ज़्यादा इफेक्टिव है, जो कि भी डेली यूज होते हैं हमारे उस हिसाब से। तो ये टोटली डिपेंड करता है आपके ऊपर, आप कौन से प्लास्टर की तरफ जाना चाहते हैं। कमेंट बॉक्स में मुझे ज़रूर बताइए कि आप अपने घर के लिए कौन सा प्लास्टर करना पसंद करेंगे। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक कीजिए, और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए इसी तरह के कंस्ट्रक्शन रिलेटेड वीडियोज़ के लिए। मैं मिलूंगा आपको अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।